तो गाइस आप लोग ने बहुत से यूट्यूबर्स को ये बोलते सुना होगा कि Y444 के सर्वर में ग्लिच पैक यूज़ करना लीगल है, वहाँ पे आईडी इससे कुछ भी बैन नहीं होता है। लेकिन गाइस हमारे INDIAN SERVER में आप लोग को पता है कि इससे आईडी बैन हो जाता है, सबका तो नहीं होता लेकिन बहुत सारे लोग का हो जाता है। तो गाइस क्या आप लोग ने कभी सोचा कि INDIAN SERVER में ये इनलीगल क्यों है? आप लोग को पता ही होगा कि Y444 जो है वो मोरक्को कंट्री से बिलोंग करते हैं और वो मोरक्को कंट्री मीना सर्वर के अंदर आता है और मीना सर्वर में ये सब चीज़ लीगल है गाइस, यहाँ पे कोई आईडी बैन नहीं होता। तो क्या आप लोग ने कभी सोचा है कि ये मोरक्को कंट्री मतलब मीना सर्वर में लीगल क्यों है और INDIAN SERVER में इनलीगल क्यों है? तो गाइस नहीं पता तो मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप लोग को हमारे चैनल पे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलती रहेगी। तो गाइज आप में से बहुत से लोगों को तो ये नहीं पता होगा कि ग्लिच पैक क्या होता है, तो पहले ये जान लो। तो गाइज ग्लिच पैक ये होता है कि अगर आपके पास कोई सा बंडल नहीं है और आप लोग को वो चाहिए या फिर कोई सा गन स्किन नहीं है, वो भी आप लोग को अगर अपने आईडी में देखना है तो गाइज आप लोग ग्लिच फाइल यूज़ करके वो सब अपने आईडी में ले सकते हो। लेंगे उससे आप लोग को फ़ायदा कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि वो सिर्फ आप लोग को दिखेगा, दूसरे प्लेयर्स को नहीं दिखेगा। और जो गन स्किन होते हैं गाइज उसके एट्रीब्यूट्स काम भी नहीं करेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ गन स्किन आप लोग को देखने के लिए बस मिलेगा। तो गाइज अब आप लोग ये जान लो कि हमारे INDIAN SERVER में लीगल क्यों नहीं है। तो गाइज आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे INDIAN SERVER में जो पुराने बंडल्स है, रेयर बंडल, उसका कितना ज़्यादा क्रेज़ है। और गाइज वैसे ही जो गन स्किन है वो सब भी बहुत ही ज़्यादा रेयर है हमारे INDIAN SERVER में। लेकिन गाइज वहीं अगर हम लोग बात करें मीना सर्वर की, तो गाइज यहाँ पे रेयर तो है लेकिन इतना ज़्यादा क्रेज़ नहीं है। जो लोग के पास जो बंडल होता है, स्किन होता है गाइज, वो लोग उसी से सेटिस्फाई हो जाते हैं। और गाइज इसी की वजह से यहाँ पे जो ग्लिच पैक यूज़ करना है वो लीगल है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा डिमांड नहीं है किसी भी बंडल या फिर गन स्किन का। लेकिन वहीं अगर हम लोग INDIAN SERVER की बात करें तो आप लोग को पता ही होगा कि गाइस पर डे लोग कितने पागल रहते हैं गाइस हर बंडल गन स्किन के पीछे। और गाइस इसी की वजह से यहाँ पे जो ग्लिच पैक यूज़ करना वो इलीगल है, क्योंकि गाइस अगर हम लोग ग्लिच पैक यूज़ करने लगे तो जो ये बंडल्स की डिमांड है गाइस वो सब कम हो जाएंगे। और गाइस इससे फ्री फायर को बहुत ही ज़्यादा लॉस हो सकता है, क्योंकि अगर फ्यूचर में कोई रेयर बंडल वापस से गेम में आता है तो उसको बहुत कम लोग ही परचेस करेंगे, जिससे फ्री फायर को बहुत ही ज़्यादा लॉस होगा। तो गाइस अब आप लोग कमेंट में जस्टिस फॉर INDIAN SERVER मत बोलने लग जाना। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो को। और गाइस अगर आप लोग को ये जानना है कि Y444 इतना ज़्यादा फेमस कैसे हुआ तो मेरे को कमेंट करके बोलो, मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो ला दूंगा।